दोस्तों, अगर आप uttar pradesh से हैं और आप अपने गांव या कस्बे की voter list download करना चाह रहे हैं, आप अपने नाम को वोटर लिस्ट में जुड़वाए हैं या अपने नाम में किसी तरह के करेक्शन किए हैं और देखना चाह रहे हैं कि वोटर लिस्ट में करेक्शन हुआ है कि नहीं, तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने गांव या कस्बे की वोटर लिस्ट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वोटर कार्ड को डाउनलोड करने के लिए अपने मोबाइल या लैपटॉप में किसी ब्राउज़र को ओपन करना होगा। जैसे कि हम यहाँ क्रोम ब्राउज़र ओपन किए हुए हैं और उसमें सर्च करना होगा वोटर लिस्ट यूपी। उसके बाद इस तरह का पेज ओपन होगा। इसमें सबसे ऊपर जो वेबसाइट आ रहा है इलेक्ट्रल रोल सीईओ uttar pradesh, इस पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद इस तरह का पेज ओपन होगा। दोस्तों, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से भी विजिट कर सकते हैं। सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक करना होगा। सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक करने पे आपके uttar pradesh का सभी डिस्ट्रिक्ट का नाम दिखाने लगेगा। यहाँ से आप अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सेलेक्ट एसी पे क्लिक करना होगा। सेलेक्ट एसी पे क्लिक करने पे आप जो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट किए रहेंगे उस डिस्ट्रिक्ट के सभी विधानसभा का नाम दिखाने लगेगा। यहाँ से आप अपने विधानसभा को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद शो पे क्लिक कर देना होगा। शो पे क्लिक करने के बाद आप जो विधानसभा सेलेक्ट किए रहेंगे उस विधानसभा के सभी पंचायत के पोलिंग स्टेशन का नाम आएगा और इसमें आप अपने पोलिंग स्टेशन को सेलेक्ट कर लेंगे। पोलिस पोलिंग स्टेशन यानी मतदान स्थान। अगर आपके पोलिंग स्टेशन का नाम इस पेज पे नहीं होगा तो लेफ्ट साइड में और पेज का संख्या दिया है, इस पे क्लिक करेंगे तो आपके पोलिंग स्टेशन का नाम आ जाएगा और वहां से अपने पोलिंग स्टेशन का नाम देखने के बाद अपने भाग संख्या को सेलेक्ट करेंगे। एक प्रखंड में गांव में कई भाग संख्या, कई पोलिंग स्टेशन बनाया जाता है और उस पोलिंग स्टेशन को कई भागों में बांटा गया रहता है। जैसे कि इस पेज पे आप देखेंगे तो हार्टमैन कॉलेज का भाग नंबर फर्स्ट और सेकेंड और थर्ड तीन इसमें भाग संख्या दिखाया गया है। तो इसी तरह आप अपने पोलिंग स्टेशन और उसके भाग संख्या को देख लेंगे और उसके बाद अपने भाग संख्या के सामने व्यू का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे कि मैं हार्टमैन कॉलेज नंबर फर्स्ट के वोटर लिस्ट को डाउनलोड कर रहा हूं तो उस तो उसके सामने व्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। व्यू पे क्लिक करने के बाद कैप्चा इंटर करने का ऑप्शन आएगा, यहाँ से कैप्चा को इंटर कर लेंगे।
कैप्चा इंटर करने के बाद व्यू एंड डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका वोटर कार्ड डाउनलोड होने लगेगा और डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगा। जैसे कि मेरा वोटर कार्ड डाउनलोड होकर ओपन हो गया है। इसके सबसे ऊपर वाले पेज पे विधानसभा क्षेत्र की संख्या और उसके बाद लोकसभा क्षेत्र की संख्या और राइट राइट साइड में ऊपर भाग संख्या लिखा होगा और लेफ्ट साइड में पुनरीक्षण का विवरण दिया रहेगा कि यह वोटर कार्ड कब प्रकाशन किया गया है। जैसे कि इस वोटर कार्ड का प्रकाशन 15 जनवरी 2021 को किया गया है। उसके बाद नीचे चलना होगा। जब नीचे जाएंगे तो भाग में आने वाले अनुभागों की संख्या व नाम आ जाएगा। उसके बाद नीचे चलना होगा। नीचे जाने पर मतदान स्थल का नाम व संख्या आ जाएगा। तो उसके बाद जब नीचे जाएंगे तो इसमें कुल मतदाता की संख्या आएगा कि इसमें टोटल कितने मतदाता हैं, कितने पुरुष हैं और कितने महिलाएं हैं। उसके बाद फिर से नीचे चलना होगा। जब नीचे जाएंगे तो इस मतदान स्थल का नक्शा और मैप मिलेगा, जिसमें मतदान स्थल के बिल्डिंग को भी दिखाया रहेगा और उसका नक्शा भी होगा। फिर उसमें नीचे चलेंगे। जब नीचे जाएंगे तो मतदाताओं का नाम दिखाने लगेगा। दोस्तों, इसी तरह आप अपने वोटर कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और वोटर कार्ड को डाउनलोड करने के बाद वोटर लिस्ट में अपने नाम को सर्च कर सकते हैं, खोज सकते हैं। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको voter list download करना समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।